Welcome back to the channel दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में Backtest Trader में। आज हम पार्ट टू को कवर करेंगे। ये है Super Trader किताब by Van Tharp, developing a business plan, your working guide to success in the markets. Have a plan for your trading and investing. देखिए, कोई भी चीज़ में बिना प्लानिंग के हम उस प्रोसेस को फॉलो नहीं कर सकते। यदि प्रोसेस को फॉलो नहीं करेंगे तो आउटकम यानी कि रिज़ल्ट नहीं आएगा। तो जो भी रिज़ल्ट आता है, जो भी आउटकम आता है, वो प्रोसेस होता है। तो प्रोसेस से पहले एक प्लानिंग होता है किसी भी चीज़ को करने के लिए। तो सीधा सा फंडा यहाँ पर लेखक यहाँ पर बताते हैं कि एक बिजनेस प्लान होना चाहिए। बिजनेस प्लान क्या हो रहा है, यहाँ पर कुछ क्वेश्चनिंग दिया गया है। तो इसे मैं अपने नज़रिए से बताना चाहूँगा कि आ, आपका मिशन स्टेटमेंट क्या है। एग्जाम्पल के लिए यदि आपको ए से पॉइंट बी तक जाना है तो सबसे पहले आपको बी पता होना चाहिए, आपको जाना कहाँ है, ठीक है, वेयर क्यों जाना है आपको पता होना चाहिए, कहाँ तक जाना है, तभी आपके पास जो है ना एक, यानी कि सबसे पहले आपका उद्देश्य पता होना चाहिए। उद्देश्य क्या है, पॉइंट बी है। पॉइंट बी पता रहेगा तभी आपके पास एक सिस्टम बनेगा। जब तक पॉइंट बी नहीं पता रहेगा तब तक एक सिस्टम, सिस्टम आपके साथ बन ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल है। तो सिस्टम डिजाइन करने का आसान तरीका है, आपको पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाना है तो बी तक जाने का पॉइंट आपको पहले पता होना चाहिए कि कहाँ जाना है, आपका उद्देश्य क्या है। Monthly, weekly, weekly, daily basis पे, ईयरली बेसिस पे कितना आप प्लान कर सकते हैं, कितना पैसा कमाना चाहते हैं, क्यों कमाना चाहते हैं, तो ये क्यों करना चाहते हैं, बी प्लान होना चाहिए, तभी आप ए से बी तक पहुंच सकते हैं, तभी एक सिस्टम अपने आप डेवलप हो जाएगा अगर ये बी पॉइंट क्लियर रहेगा। तो यही है। एग्जाम्पल के लिए यदि आप डेली ट्रेडिंग करते हैं तो, तो देखिए स्टॉप लॉस का पोजीशन साइजिंग क्या होता है। पोजीशन साइजिंग जैसे दस हज़ार कमाना है चाहे एक लाख कमाना है तो क्वांटिटी डिपेंड करता है कि क्यों आपको क्वांटिटी को बढ़ाना है, और एंट्री क्या डिसाइड करता है, टेक्निकल डिसाइड करता है। एंट्री आपने क्यों लिया है, किस बेस पे लिया है, प्राइस एक्शन बेस पे, इंडिकेटर बेस पे, सपोर्ट रेजिस्टेंस, ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन, किस बेस पे लिया है, तो यही आपका एंट्री डिसाइड करता है। आपका पोजीशन साइजिंग आपके टारगेट को डिसाइड करता है, पॉइंट बी को डिसाइड करता है। तो यही है, आपको क्लियर कट पता होना चाहिए। तो कुछ क्वेश्चनिंग है जो यहाँ पर दिया गया है, तो यही क्वेश्चनिंग है, आपका स्ट्रेटजी रहेगा, आपका मार्केट के ऊपर क्या बिग पिक्चर क्या रहेगा। पॉइंट ए से बी तक जाने से पहले आपको बी पॉइंट को क्लियर करना है। ये इस प्रकार का क्वेश्चनिंग देते हैं।
तभी आप अवेयरनेस हो सकेंगे, तभी आप ओवर थिंकिंग से बच सकेंगे मार्केट में। आपका प्लान क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें एक प्लान है जो ट्रेडिंग लेने से पहले यदि आप ट्रेडिंग ले भी लेते हैं, एंट्री कर भी लेते हैं, ठीक है, एंट्री कर भी लेते हैं और पोजीशन साइजिंग भी कम रहता है, तो इसके बीच में ना थिंकिंग चलेगा, इन दोनों के बीच में ना थिंकिंग चलेगा। थिंकिंग जो चलेगा ना, क्यों लिया और कितना क्वांटिटी लिया, इसके बीच में थिंकिंग जो आपके दिमाग में चलेगा ना, इसी को आपको मैनेज करना है। देखिए यही सक्सेसफुल लोगों की जो कहानी होता है, जो इनके दिमाग में मेंटल स्किल में जो चलता रहता है ना, इसी को समझ पाना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको जो समझ लेगा ना वो खेल है। तो ये बिलीफ से बनता है, बिलीफ से बनता है कि बिलीफ करके क्या ट्रेड लिया है, कितना क्वांटिटी लिया है, बिलीफ के पीछे कारण क्या है, फिर ये थिंकिंग डिजाइन होता है। आगे हम इसी को जानेंगे। तो एक मिशन स्टेटमेंट होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी ट्रेडिंग के पीछे जो है ना सफलता प्राप्त करता है, जो ट्रेडर होता है ना, उसके पीछे ये स्टेटमेंट होता है। तो आप अपना स्टेटमेंट को लिखिए, यहाँ पर लेखक वही रिकमेंड करते हैं। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें बताई गई हैं जो आप कर सकते हैं, तो बाकी सेम चीज़ें यहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ वही है। तो ये बताते हैं कि सबसे पहले आपको पैसे के बारे में, आपको खुद के पैसे से वो ट्रेडिंग नहीं करना है, आप किसी दूसरे के पैसे को लीजिए, उनके पैसे को ट्रेडिंग कीजिए, या फिर अपने रिलेटिव्स के या फिर अपने दोस्तों के पैसे को मैनेज, यानी कि फ़ंड को मैनेज करके ट्रेड कीजिए कि आप उसका कितना रिटर्न निकाल सकते हैं। देखिए खुद के पैसे में आपको डर नहीं लगेगा, यानी कि आप लापरवाह भी हो सकते हैं, लेकिन दूसरे के पैसे को लेंगे ना तो आप अवेयर रहेंगे, डिसिप्लिन रहेंगे। इसलिए यहाँ पर ये प्लान बताते हैं, लेकिन ये सक्सेस होगा कि नहीं ये बताते हैं। तो यहाँ पर बताते हैं कि जो आपको ना, यदि आपको कैलकुलेशन के बारे में नहीं पता है, अकाउंटिंग के बारे में नहीं, तो आपको अकाउंटिंग करने के लिए किसी को किसी को खोजने की ज़रूरत है, किसी को हायर करने की ज़रूरत है। फिर एक है, एक put a system in a place to report a client. देखिए क्लाइंट में एक सिस्टम रखना चाहिए ये कि वो क्लाइंट जो बताए हमें कि कहाँ पर कैसे करना है, क्या है, यानी कि ये मनी मैनेजमेंट के लिए है बताया गया है। सेकंड चीज़ ये बता रहा है कि ये कोई भी सिस्टम है तो हमें डीलिंग करने के लिए इंक्वायरी करने की ज़रूरत होती है, जैसे नए नए कस्टमर को, उसी तरीक़ा से आपको इंक्वायरी करने की ज़रूरत है। ये तरीका यहाँ पर बताते हैं। आगे देखते हैं आपका गोल क्या होना चाहिए, आपका ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए। जैसे पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाना है तो आपका ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आपका ऑब्जेक्टिव आपको पता होना चाहिए, आपका टारगेट पता होना चाहिए, कितना परसेंट आप श्योर हैं आप अपने टारगेट को अचीव करने के लिए। दूसरा चीज़ है आपको अपने ज़रूरी नहीं है कि ड्रा डाउन, जैसे आपके पास एक लाख है, आप पैसा कमाना चाहते हैं, उसका एक बीस परसेंट बनाना चाहते हैं, यानी कि एक लाख बीस हज़ार बनाना चाह, एक लाख बीस हज़ार बनाना चाहते हैं एक महीने में। तो ये नहीं है कि आप क्वांटिटी दबा के भरें और केवल बीस हज़ार पर ही ध्यान हो। आपको एक लाख का भी ध्यान रखना है कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा दो हज़ार रुपये घटना चाहिए, यानी कि इस कैपिटल को मैनेज करके रखना है। इधर तो पैसा कमाना चाहते हो ये अलग बात है, लेकिन इसमें से घटना नहीं चाहिए आपका कैपिटल। इसके बारे में बात करते हैं। थर्ड चीज़ जो ये बात करते हैं वो है आपको परसेंटेज वाइज आपको डिवाइड करना पड़ेगा, कितना परसेंटेज प्रोबेबिलिटी है आप उसमें शुरू ईयर में, यानी फर्स्ट ईयर में दो आपको परसेंटेज वाइज आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा, ये बता रहे हैं। चौथी चीज़ जो ये बताते हैं वो है कि highest possibility equity at the end of the year. आपका जो गो, गोल गोल को डिसाइड करने का जो तरीका है आपको मैक्सिमाइज करना पड़ेगा, हाईएस्ट पॉसिबिलिटी क्या रहेगा इसको डिफाइन करना पड़ेगा। पांचवा पॉइंट यहाँ पर बताया जाता है कि आपको मैक्सिमम जो प्रोबेबिलिटी है आपके ग्रेटेस्ट चांस, मतलब कि अपने लक्ष्य को मिलने के लिए आपको कम से कम ना smallest chance of experiencing your worst case scenario, बुरी से बुरी परिस्थिति आपकी क्या हो सकता है उससे भी आपको एक्सपीरियंस करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताया जा रहा है। अब आता है मार्केट के बारे में बिलीफ। देखिए हमें लगता है कि मार्केट को हम ट्रेड करते हैं, देखिए मार्केट के बारे में हम जो बिलीफ बनाए हैं ना, हम उसको ट्रेड करते हैं, चाहे किसी भी टॉपिक में हो। तो यहाँ पर कुछ बिलीफ यहाँ पर लेखक बताए गए हैं जो आप उनके आपके अनुसार मैचिंग हो सकता है। जैसे आप बोलते हैं कि मार्केट बहुत डेंजरस जगह है जहाँ इन्वेस्टर को ही पैसा मिलता है, ट्रेडर को नहीं मिलता, तो आप इसमें राइट बोल सकते हैं और रॉन्ग दोनों भी बोल सकते हैं। ये कौन सा बिलीफ आपके साथ मैचिंग होता है। आप बोल सकते हैं market is a safe place in which to invest, invest करने के लिए बहुत अच्छा जगह है। फिर बोलते हैं वॉल स्ट्रीट जो होता है ना, मार्केट को कंट्रोल करता है, ये हार्ड है जो नए लोग हैं उनके लिए। आप बोलते हैं इसमें आप अपना ओपिनियन दे सकते हैं। You can easily make money in the market, आप इसमें क्या आप मार्केट से आसानी आसानी से पैसा बना सकते हैं, इसमें अपना ओपिनियन बोल सकते हैं, सही भी बोल सकते हैं, गलत भी बोल सकते हैं। जो पैसा बना रहे हैं उनके लिए सही है, जो नहीं बना रहे उनके लिए गलत है। तो ये ओपिनियन बन कहाँ से रहा है? देखिए आप ये जो धारणा बना रहे हैं, बिलीफ सिस्टम बना रहा है, ये बन कहाँ से रहा है? तो ये बन रहा है आपके, आपके नज़रिए से, आपके बिलीफ सिस्टम से बन रहा है। जैसे जैसे आप बिलीफ मानेंगे वो आपके प्रति रिएक्ट होगा। देखिए यहाँ पर ये क्लियर कट दिया गया है, आपके थिपिन थिंकिंग के थिंकिंग पे डिपेंड करता है कि आपका एक्शन कैसा रहेगा। तो बिलीफ, बिलीफ से आपका थिंकिंग डिजाइन होगा, उसके बाद जो है ना आपका एक्शन डिज़ाइन होगा। तो इसी को लेखक यहाँ पर बता रहे हैं। तो कम से कम यहाँ पर 100-200 आपका बिलीफ सिस्टम लिखना पड़ेगा, टेक्निकल के बारे में, पोजीशन साइजिंग के बारे में, आ, उसके बाद ट्रेडिंग साइकोलॉजी के बारे में। तो अलग-अलग बिलीफ क्या बना हुआ है आपके दिमाग में मार्केट के प्रति। देखिए हम बिलीफ को ही ट्रेड किया जाता है, टेक्निकल के प्रति, कैंडल के प्रति, जो भी बिलीफ है अगर आप उसको नहीं लिखेंगे तो आप अपने आप को समझ ही नहीं पाएंगे। तो इसीलिए हम बिलीफ को लिखना यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, जो लेखक यहाँ पर बात करते हैं। अगला पॉइंट है ये है इसमें कि आपका जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है, ये टैक्टिकल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी क्या क्या रहेगा इसमें, जैसे bear volatile, bear quit, sideways volatile, sideways quit, bull volatile और बुल क्विट, इस प्रकार से मार्केट होता है। तो इसमें आपका स्ट्रेटजी क्या रहेगा, ये कुछ क्वेश्चनिंग है यहाँ पर दिया गया है। तो आप अपने टारगेट को कैसे अचीव करेंगे, जैसे 10 लाख कमाना है, 1 लाख कमाना है, जो भी है, तो लॉट साइज और शेयर की क्वांटिटी, जिसे इसे पोजीशन साइजिंग बोला जाता है, उसके ऊपर ये डिपेंड करता है कि ये जो आपका गोल है ये प्राप्त होगा। अगला पॉइंट इसमें ये आता है कि देखिए हमें तो 1 लाख कमाना है, 10 लाख कमाना है, जो भी अपना टारगेट है वो पोजीशन साइजिंग के बेस पे होगा। तो चैलेंजेस क्या आएगा, तो चैलेंजेस इसमें ये आएगा कि डेली बेसिस पे हमें ना अपने डिसिप्लिन को, उसके ट्रैक रिकॉर्ड को फॉलो करना है, देखना है क्या हो रहा है। फिर देखना है हमें जो सबसे बड़ा इशू आता है वो है इमोशनल इशू आता है, उसमें ऊपर नीचे होता रहता है, कैसे उसे हम डील करेंगे। हमारा जो प्लान क्या रहेगा अपने आप पर, अपने सेल्फ कंट्रोल पर, इसको हमें कैसे अवॉइड करना है। चौथा पॉइंट है हमें एक ट्रेडर के रूप में ना पैशन से रहना पड़ेगा। अगला पॉइंट ये आता है इसमें कि आपका डेली जो चीज़ें आप क्या डेली प्रोड्यूस करते हैं वो डिपेंड करता है आपके रूटीन पर। डेली टास्क आपका क्या है। देखिए मार्केट ओपन होने से क्लोजिंग के बीच में लोग आप लोगों को दिखा देते हैं मार्केट के बारे में, लेकिन उसके बाद जो मेहनत किया जाता है उसे कोई नहीं बताता क्या मेहनत किया जाता है, कितना घंटे हम चार्ट एनालिसिस पे लगाते हैं, उसके बाद कैसे कैलकुलेशन किया जाता है, कैसे रेशियो निकाला जाता है, कल का प्लानिंग कैसे किया जाता है। तो ये यहाँ पर जो ट्रेडिंग ओपन होने से क्लोजिंग के बीच तो लोग दिखा देते होंगे, इसके बाद जो मेहनत होता है ना ये बहुत ज़रूरी होता है। ये होता है डेली रूटीन होता है जो हमें प्रोड्यूस करना चाहिए, कैसे हमें रिटर्न निकालना है, कितना परसेंट रिस्क लेना है, सारा चीज़ें यहाँ पर प्लानिंग बेस होता है जो आपको कोई नहीं बताएगा। तो लेखक जो यहाँ पर बता दे एक रूटीन को फॉलो करना होता है, तो यहाँ पर दिया गया है। आपका एजुकेशन प्लान क्या होना चाहिए ये यहाँ पर बता रहे हैं खुद को इम्प्रूव करने के लिए। हाँ, वर्स्ट केस सिनेरियो आपके पास जो होता है ना, कंटिजेंसी प्लानिंग, आपके पास यदि बुरी से बुरी परिस्थिति हो सकती है तो आप क्या क्या कर सकते हैं, ये यहाँ पर दिया गया है। आगे इसमें देखते हैं, आगे ये मेंटली रिहर्सल के बारे में कुछ पॉइंट यहाँ पर कवर करते हैं। आगे और बताते हैं कि इसमें आगे यहाँ पर बताते हैं जो सिस्टम है, ट्रेडिंग सिस्टम है, तो यहाँ पर ये रिच डैड पुअर डैड के जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में बात करते हैं। रिच डैड पुअर डैड के किताब है ना, उसके कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट पे बात करते हैं। तो कॉन्सेप्ट क्या है, जैसे एम्प्लॉय हो गया, ठीक है, या ये सेल्फ एम्प्लॉय हो गया, ये एक हो गया बिजनेस प्लान हो गया, एक हो गया इन्वेस्टमेंट हो गया। आइए इसको समझते हैं। तो फोर क्वाड्रेंट के बारे में लेखक यहाँ पर बताते हैं, जो रॉबर्ट कियोसाकी के कॉन्सेप्ट है। तो पहले कॉन्सेप्ट में क्या होता है, जैसे ये एम्प्लॉयमेंट हो गया, जो ये पैसे के लिए काम करते हैं। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी पैसे के लिए काम करते हैं, लेकिन बिजनेस जो कैटेगरी होता है ना, ये वो खुद के लिए काम करते हैं, वो खुद के लिए काम करते हैं। और इन्वेस्टमेंट जो होते हैं ये पैसे को अपने लिए काम करवाते हैं, यानी पैसे को अपने लिए काम करवाते हैं। तो आइए इस, इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं गहराई से। तो यहाँ पर चार कॉन्सेप्ट से पैसा आता है, तो यहाँ पर पैसे कमाते हैं। तो लेखक यहाँ पर कहते हैं सबसे पहले मैं एक बिजनेसमैन हूँ, उसके बाद मैं एक सेकंड बार में मैं ट्रेडर हूँ। तो यहाँ पर ये बताते हैं। तो जो सिस्टम होता है ना, फ्रेंचाइजीज होता है, एम्प्लॉय फॉलो द सिस्टम. देखिए एम्प्लॉय क्या करता है, वो फ्रेंचाइजी को फॉलो करता है और इसी के अंदर वो टाइम को बेच करके पैसा कमाता है। एम्प्लॉय क्या करता है, अपने टाइम को, अपने स्किल को बेच करके पैसा कमाता है। सेल्फ एम्प्लॉय क्या होता है, बिजनेस, जैसे डॉक्टर हो गया, लॉयर हो गया, लेकिन ये खुद में मास्टरी होता है, लेकिन ये खुद काम करते हैं तभी पैसा आता है। देखिए जो एम्प्लॉय होता है ना, जैसे कंपनी में एम्प्लॉय काम करता है, उसी स्टॉक मार्केट में काम करता है, लेकिन उसे सिस्टम के बारे में नहीं पता है। वो काम तो करता है, लेकिन वो चाहे तो उससे बहुत सारा पैसा कमा सकता है, तो लेकिन वो एम्प्लॉय कैटेगरी में आता है, उसका दिमाग जो है ना एम्प्लॉय कैटेगरी का है। इसीलिए यहाँ पर लेखक बता, बता रहे हैं कि this is the key why they are not necessary good traders. ये इसलिए गुड ट्रेडर्स नहीं होते क्योंकि जिन ये इनका जो दिमाग होता है ना, एक एम्प्लॉय की तरह काम करते हैं, इसी को बता रहे हैं। This people are motivated by securities and good benefit. ये क्या करते हैं, अच्छे बेनिफिट के लिए और सुरक्षा के लिए ये नौकरी की तलाश में रहते हैं, यानी एम्प्लॉय कैटेगरी के रहते हैं। इसीलिए जो टॉप बैंक ट्रेडर होते हैं, जैसे 50 मिलियन फॉर अ बैंक, ये क्या करते हैं, ये पैसे बनाते हैं। लेकिन जो एम्प्लॉय है ना, ये कुछ बेनिफिट के लिए, अपने सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर एम्प्लॉय की तरह वर्क करते हैं। आगे देखते हैं यहाँ पर, इसलिए इनको सैलरी मिला जाता है और यहाँ पर बोनस दिया जाता है अच्छा अच्छा, ताकि ये इस, इस कैटेगरी में रह सके। आगे देखते हैं इसमें, अब देखते हैं हम लोग जो एस कैटेगरी में आता है। एस कैटेगरी में हमें जाननी है, ई कैटेगरी में एस, एस क्या है, ये स्टॉक ब्रोकर है। इसमें ट्रेडिंग के बारे में बता रहे हैं लेखक, ट्रेडर हैं, तो ये स्टॉक ब्रोकर जो होते हैं ना, वो ट्रेडर बन सकते हैं। तो ये एस कैटेगरी में आते हैं, स्टॉक ब्रोकर में आ सकते हैं। यहाँ पर इसी को यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय के रूप में बोला गया है, जो हम इसके बारे में भी जान रहे हैं। तो सेल्फ एम्प्लॉय जो होते हैं ना, self employ trader is the system, यही एक सिस्टम है। टाइप ऑफ द ट्रेडर जो क्या करते हैं, अपने जॉब को छोड़ देते हैं और इंडिपेंडेंट ट्रेडिंग करते हैं। ये यानी किसी के जॉब पे भरोसे नहीं रहते, ये अपने खुद के दम पर एक ट्रेडिंग सिस्टम डिजाइन करते हैं और सेल्फ एम्प्लॉय में होते हैं, यानी खुद के कर्मचारी होते हैं। जब ये खुद काम करते हैं तभी पैसा आता है। तो इसे सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी में रखा गया है। स्टॉक ब्रोकर जैसे एक स्टॉक ब्रोकर बनना, एक ट्रेडर बनना, ये सेल्फ एम्प्लॉय में दिया गया है। आगे देखते हैं इसमें बिजनेस ऑनर, जैसे हम बी कैटेगरी में जाएंगे, ये क्या करते हैं, ये खुद सिस्टम डिजाइन करते हैं। जैसे ये कोई डिस्काउंट ब्रोकर हो गया, तो ये क्या करते हैं, बिजनेस के अंदर में इनके बीच ना लोग होते हैं, ये लोगों को चलाने के लिए कैसे ट्रीट किया जाता है इस कैटेगरी में आता है। तो इसे बिजनेस कैटेगरी में बोला गया है, जिससे कोई चीज़ों को मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, तभी इनके पास ना पैसा आता है। तो इसे बिजनेस कैटेगरी में रखा गया है। उसके अंतर्गत लोग, बहुत सारे लोग काम करते हैं। तो इसी को यहाँ पर बिजनेस ऑनर गया बोला गया है, जो सिस्टम को चलाते हैं और लोगों को चलाते हैं। अब आता है इन्वेस्टर। इन्वेस्टर क्या करता है, आज के सौ रुपये को ये आने वाले दो साल में इसकी कीमत इन, ये इनको पता है एक हज़ार भी हो सकता है और दस हज़ार भी होता है। यानी कि पैसे से पैसे कैसे कमाना है और पैसे को अपने लिए कैसे काम करना है, ये केवल इन्वेस्टर ही जान सकता है। ये ना ही एम्प्लॉयमेंट जान सकता है, ना ही सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जान सकता है, ना ही ये बिजनेस ओनर जान सकता है। केवल इन्वेस्टर को ही पता है कि आज का सौ रुपये को वो आने वाले भविष्य में एक हज़ार भी कर सकता है, दस हज़ार भी कर सकता है। तो ये, ये इन्वेस्टर के माइंडसेट के ऊपर रहता है। इसी को यहाँ पर लेखक ने प्रोड्यूस किया है, यानी कि एक्सप्लेन किया है। तो ये पार्ट टू ख़त्म होता है। आने वाले सिस्टम में हमें कैसे एक ट्रेडिंग सिस्टम डिज़ाइन करना है जिसमें हमें हम फिट बैठे, हमारा पोजीशन साइजिंग भी फिट बैठे, हमारा माइंडसेट यानी कि हमारा बिलीफ उसमें मैचिंग हो, हम हमें बिलीफ हो कि ये जो सिस्टम है ना वही हम मेरे लिए बना गया है। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।